Hello everyone, welcome to commerce lectures. I am Neha. आज करेंगे हम traits and qualities of entrepreneurs, यानी हमारा टॉपिक है आज का। इनका ये नोट्स अगर आपको चाहिए डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप डाउनलोड कर लेना मेरी ऐप। चलो, सो इस टॉपिक का मीनिंग क्या है पहले वो जानते हैं। जो entrepreneurs होते हैं, जो लोग यानी अपना बिजनेस स्टार्ट करते हैं, उनमें किस किस टाइप की qualities होनी चाहिए या होती हैं, वो सभी हम पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहली क्वालिटी है आपकी इनोवेटिव एबिलिटी, यानी जो entrepreneur होता है वो बहुत इनोवेटिव और क्रिएटिव होना चाहिए, मतलब अलग सी सोच का होना चाहिए। Entrepreneur has a creative ability to search for new opportunities, यानी जो है entrepreneur बहुत ज़्यादा क्रिएटिव होना चाहिए, इनोवेटिव होना चाहिए। वो हमेशा नई अपॉर्चुनिटीज़, नए मौके, नए इनोवेशन हमेशा ढूंढते रहना चाहिए। And introduce new techniques of production, हमेशा जो है कभी कुछ नया तरीका प्रोडक्शन का या किसी भी काम को करने का नया तरीका वो ढूंढते रहना चाहिए और बनाते भी रहते हैं वो। He always keeps on trying new creative ideas, यानी जो entrepreneurs होते हैं हमेशा वो कोशिश करते रहते हैं कि नए नए क्रिएटिव आइडियाज़ ढूंढें, वो हर काम को करने के कुछ अलग तरीके। आगे देखते हैं रिस्क टेकिंग। सो entrepreneur जो होना चाहिए वो कैसा होना चाहिए? रिस्क लेने वाला होना चाहिए। Business is all about taking risk and experimenting. अभी बिजनेस करना है तो रिस्क लेना पड़ेगा, एक्सपेरिमेंट्स करने पड़ेंगे, बिना रिस्क के बिजनेस आगे नहीं बढ़ते हैं, ठीक है। So entrepreneurs should have the risk taking ability to achieve their goal. So जो entrepreneurs होते हैं उनमें रिस्क टेकिंग एबिलिटी होनी चाहिए, यानी एकदम कमज़ोर दिल के नहीं होने चाहिए, उनमें इतनी शक्ति होनी चाहिए कि वो कोई भी रिस्क उठा सकें ताकि उनके गोल अचीव हो जाएं, जो उन्होंने सोचा है वो काम कर सकें, है ना। हर नया काम स्टार्ट करने से पहले आपको पता है ना मन कितना घबराता है, कितना रिस्की होता है कोई नया काम स्टार्ट करना। सो अगर कोई नया <laughs> काम स्टार्ट ही नहीं करेगा तो वो entrepreneur कैसे बनेगा। थर्ड है लीडरशिप qualities, यानी एक entrepreneur में लीडरशिप qualities ज़रूर होनी चाहिए, एक अच्छे लीडर की क्वालिटी होनी चाहिए। He should have the qualities like self discipline होना चाहिए, प्रेजेंस ऑफ माइंड होना चाहिए, ओपन माइंडेड होना चाहिए, हाई मोराल होना चाहिए, वैल्यूज़ एथिक्स को फॉलो करते होना चाहिए, अपने फॉलोवर्स के साथ या जो एम्प्लॉयज़ हैं उनके साथ अच्छे से पोलाइटली बिहेव करें। ऐसे बहुत सारी qualities हैं जो एक entrepreneur में होनी चाहिए। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है हमारा फ्यूचर ओरिएंटेशन। इसका क्या मतलब है? देखो, जो entrepreneur होता है हमेशा प्लान्स बनाता रहता है, वो कुछ ना कुछ नया करता रहता है, लेकिन किस चीज़ को लेके करता है? फ्यूचर को लेके। फ्यूचर के बारे में सोचता है वो कि फ्यूचर में कोई काम कैसे होगा कैसे नहीं होगा, उसको रिगार्डिंग वो प्लान्स बनाता है। He anticipates possibilities that lies beyond the present.
यानी वो क्या करता है, नई नई पॉसिबिलिटीज़ सोचता रहता है कि ये काम ऐसे भी हो सकता है, ये काम वैसे भी हो सकता है, इस काम को करने का ये तरीका भी हो सकता है। यानी प्रेजेंट से वो बहुत आगे फ्यूचर की तरफ सोचता है। ठीक है, नेक्स्ट है डिज़ायर फॉर रिस्पॉन्सिबिलिटी, यानी रिस्पॉन्सिबिलिटी, जिम्मेदारी उठाने की इच्छा रखता है वो, जिम्मेदारी लेने के बारे में सोचता है, जिम्मेदारी से भागता नहीं है, क्योंकि वही इंसान आगे बढ़ता है जो अपने सर पे जिम्मेदारी लेता है, काम सीखता है, कुछ करता है। जिम्मेदारी से भागने वाले इंसान ज़िंदगी में कुछ नहीं करते हैं। He is ready to be personally responsible for the results of decision making, और वो हमेशा रेडी रहता है कि भाई अगर कोई भी उसने डिसीजन लिया है, उसका कुछ भी, अ, हल निकलता है, कोई रिजल्ट निकलता है, चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, वो उस चीज़ को हमेशा एक्सेप्ट करने को तैयार रहता है। ठीक है, नेक्स्ट है स्किल्स इन ऑर्गेनाइजिंग, तो वो हर चीज़ ऑर्गेनाइज करने में entrepreneur एक्सपर्ट होना चाहिए। ठीक है, चाहे वर्क ऑर्गेनाइज करना हो, चाहे ह्यूमन रिसोर्सेज यानी एम्प्लॉयज़ को ऑर्गेनाइज करना हो, तो हर चीज़ में वो माहिर होता है। They're able to make productive use of all resources, यानी जो entrepreneurs होते हैं वो बेस्ट यूज़ कैसे करना है रिसोर्सेज का ये जानते होते हैं, तभी वो entrepreneurs बनते हैं। ठीक है, वरना तो एम्प्लॉयज़ ही रह जाते हैं। नेक्स्ट है आपका flexibility. So entrepreneurs are adaptable and flexible to adjust according to the changed circumstances. आपको पता है बिजनेस में circumstances, situations, business environment, competitors, government policies कितने चेंज होते हैं। सो entrepreneurs को कैसा होना चाहिए? अडेप्टेबल एंड फ्लेक्सिबल, यानी अगर कोई चेंज आ रहा है तो उसके अकॉर्डिंग वो अपने आप को ढाल सके। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है आपका सेल्फ कॉन्फिडेंस। तो लीडर जो है एक सेल्फ कॉन्फिडेंट होना चाहिए, उसे अपने ऊपर, अपने काम के ऊपर, अपनी नॉलेज के ऊपर विश्वास होना चाहिए। सो, अगर कोई entrepreneur जो है जिसका कॉन्फिडेंस लेवल बहुत अच्छा है, जो खुद पे विश्वास रखता है, वो आराम से काम ख़त्म कर लेगा, चाहे कितनी स्ट्रेस भरी कंडीशन हो, चाहे कितना वो प्रॉब्लम में हो, कोई मुश्किल कंडीशन हो, वो सब सॉल्व कर लेगा अपने पे विश्वास रख के। और विश्वास डगमगा गया तो समझो उसका प्रोजेक्ट वहीं छूट गया। They understand that big challenges bring big rewards, यानी जो entrepreneurs होते हैं वो समझते हैं जितना बड़ा चैलेंज होगा उतना बड़ा हमें रिवॉर्ड यानी फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, चलो नाइन्थ करते हैं डिसिप्लिन। सो जो entrepreneurs होते हैं वो क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा सेल्फ डिसिप्लिन्ड होते हैं, बहुत ज़्यादा फोकस्ड होते हैं, क्योंकि उन्हें पता है उन्हें अपना नया वेंचर या बिजनेस जो है स्टार्ट करना है, उन्हें कुछ करना है, तो अपने आप ही डिसिप्लिन रहते हैं वो।
ताकि उनका बिजनेस जो है सही से काम करे और कोई भी टाइप की डिस्ट्रैक्शन हो, सॉरी डिस्ट्रैक्शन हो, ठीक है, कोई भी प्रॉब्लम हो, उसको एलिमिनेट कर देते हैं, हटा देते हैं। यानी उनके गोल के बीच में, उनकी मेहनत के बीच में कोई भी प्रॉब्लम आती है तो तुरंत उसको हटा देते हैं। उनका काम होता है सिर्फ काम पे फोकस करना। लास्ट पॉइंट है आपका नॉलेज, यानी सबको पता है नॉलेज है तभी आप सक्सेस पा सकते हैं। सो जो entrepreneur होता है, एक बात है कि उसके पास पूरी नॉलेज होनी चाहिए उसके इंडस्ट्री से रिलेटेड, यानी जिस भी इंडस्ट्री में वो है, जिस भी कंपनी में है, जो भी प्रोडक्ट है के लेके वो कुछ बना रहा है, उसकी प्रॉपर उसे नॉलेज, कंप्लीट नॉलेज होनी चाहिए। क्योंकि अगर उसके पास अच्छी नॉलेज है तभी वो कोई भी काम बिना किसी प्रॉब्लम के कर सकता है, बिना किसी रुकावट के कर सकता है, और कोई भी डिफ़िकल्टी हो, क्राइसिस हो, वो तुरंत सॉल्व कर लेगा because he has knowledge. So guys, इस वीडियो खत्म हुआ। Thanks for watching this video. Please like, share and subscribe.